जय हिंद दोस्तों, हमारे क्लास बारह के Physics के जितने भी लवर हैं, मैं उनके लिए जो है very very important objective question लेकर आ गया हूँ। देखिए, बहुविकल्पी जो हमारा प्रश्न होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वह शुरुआत में आपका बेस बनाता है। वह जो है आपका शुरुआत में फर्स्ट इंप्रेशन जो है एग्जामिनर के सामने प्रेजेंट करता है, क्योंकि first impression is the last impression. अगर आपका पहला कदम ढांसू होगा तो आपके लिए एग्जामिनर जो है बहुत ही सरलता से जो है आपकी कॉपी को चेक करेगा, नहीं तो अगर आपका फर्स्ट इंप्रेशन ही गलत हो जाएगा तो आपके लिए बहुत ही हानि हो सकता है कि एग्जामिनर का मूड बदल जाए, वो उसका जो डिस्टर्ब हो गया तो समझ सकते हैं आपका क्या हो सकता है। तो आप जो है इन ज़रूर से ज़रूर क्लास बारह के इन very very important objective question को एक बार ज़रूर से ज़रूर देखिए और उन्हें याद करिए। अब स्किप भी बिल्कुल मत करिएगा, क्योंकि मैं बीच में आपको किस इस प्रकार से जो है कुछ ट्रिक और ट्रिप्स दूंगा, अगर आप उन्हें फॉलो करते हैं तो आपको जो है कोई भी माई का लाल आपको रोक नहीं सकता कि हमें जो है Physics के जो है बहुविकल्पी को तैयार करने से। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो हमारा पहला क्वेश्चन है कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं पहला नंबर हमारा कूलाम प्रति न्यूटन, दूसरा हमारा जूल प्रति न्यूटन, तीसरा हमारा न्यूटन प्रति कूलाम और चौथा हमारा न्यूटन प्रति मीटर। तो मैं आपके नॉलेज के लिए आपको बता दूं और आपको मालूम होगा कि क्या होगा, इसका हमारा सही आंसर हो जाएगा न्यूटन प्रति कूलाम। ये जो है हमारा पहला आंसर हो गया, ठीक है, कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है, इसे आप जरूर से जरूर तैयार कर लें। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि विद्युतशीलता का एस आई मात्रक, यानी एस आई मतलब एस आई, एस आई मात्रक, तो इसका हमारा जो एस आई मात्रक हो जाएगा, देखिए पहला क्या हमारा न्यूटन स्क्वायर प्रति न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद हमारा newton into metre square upon coulomb square, ठीक है, और न्यूटन कूलाम, न्यूटन अपान कूलाम यहाँ पर है। उसके बाद है newton upon volt upon metre square. तो इसका जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा न्यूटन, यानी ये हो जाएगा, यानी न्यूटन कूलाम नहीं कूलाम स्क्वायर प्रति न्यूटन इंटू मीटर स्क्वायर, यानी ये हमारा जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला हम देखते हैं क्या होगा। अगला हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है कि विद्युत फ्लक्स का मात्रक है। तो विद्युत फ्लक्स का मात्रक है, मैं आपको बता दूं, इसका मात्रक जो हमारा था वोल्ट प्रति मीटर होता है, यानी वोल्ट प्रति मीटर जो है हमारा विद्युत फ्लक्स का मात्रक है, ना कि हमारा न्यूटन प्रति कूलाम होगा, ना कि वोल्ट इंटू मीटर। देखिए बहुत सारे बच्चे यहाँ पर भी क्या करते हैं, गलती कर देते हैं, वो समझते हैं कि वोल्ट इंटू मीटर, लेकिन यह जो है गलत है। आप इन पर इस, इस पर जो है बिल्कुल भी विश्वास नहीं करना है, आप उसको बोल्ट, बोल्ट अपान मीटर को ध्यान में रखना, ना, ना कि बोल्ट इंटू मीटर को, आपको उस पर ध्यान नहीं देना, ठीक है। उसके बाद अगला हमारा आंसर है, वो प्रश्न है कि गतिशील आवेश उत्पन्न करता है, यानी जो हमारा गतिशील आवेश है वो क्या उत्पन्न करता है। तो मैं आपके ज्ञान के लिए बता दूं, जो हमारा गतिशील आवेश होता है वो हमारा जो है विद्युत यानी मैंने जो है शॉर्टकट लिख दिया क्योंकि लंबा, विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों, यानी विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों। देखिए कोई भी अगर आवेश होगा तो वह जो एक दो प्रकार की चीज उत्पन्न करता है, पहला तो विद्युत उत्पन्न करेगा, दूसरा मैग्नेटिक फील्ड अपने एरिया में उत्पन्न करेगा। तो आप समझ सकते हैं कि गतिशील जो हमारा आवेश होता है विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र जो है वो दोनों करेगा, ना कि केवल चुंबकीय क्षेत्र और ना ही केवल जो है विद्युत क्षेत्र, नहीं, ये ऐसी बात नहीं होती इसमें। तो आप ये समझ गए ना। उसके बाद देखिए अगला हमारा क्वेश्चन क्या कहता है कि चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है, यानी जो हमारे चुंबकीय क्षेत्र होती हैं उनका मात्रक क्या होता है। तो इसका हमारा पहला देख सकते हैं कि वेबर इंटू मीटर स्क्वायर हो गया, दूसरा वेबर अपान मीटर स्क्वायर हो गया, दूसरा वेबर और चौथा हमारा हो गया वेबर प्रति मीटर। तो मैं बता दूं जो है यह वेबर अपान मीटर स्क्वायर जो है ये क्या करता है, इसका मात्रक होता है। यहाँ पर ये भी डाउट हो जाता है कि बहुत सारे जो है इंटू और अपान में गलती कर देते हैं। देखिए ये बात जरूर ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो है अपान होगा, वहाँ पर भी अपान होगा, इंटू नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद अगला हमारा इस प्रकार क्वेश्चन है कि डोमेन किस पदार्थ में बनती है, यानी डोमेन जो है किस पदार्थ में बनती है। तो इसका हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए डोमेन क्या होता है कि जो चुंबक के चैप्टर में पढ़ेंगे तो वहाँ पर डोमेन के बारे में बताया जाता है, और यह जो है टॉपिक बहुत ही सिंपल है, इसके बारे में थोड़ा सा परिभाषा है बस। तो हमारा बता दें डोमेन जो है एक लौह चुंबकीय है, यानी जो है यह जो है एक लौह चुंबकीय है, यानी जो है यह लौह, लौह चुंबकीय में जो है बनती है, यानी किस पदार्थ में बनते हैं तो यह लौह चुंबकीय पदार्थ में बनते हैं। तो चलिए अगला हम अपना देखते हैं। उससे पहले आप हमें कमेंट बताइए, कमेंट बताइए। देखिए क्वेश्चन जो है आप बहुत सरल है, बहुत सिंपल है, आप समझ सकते हैं कि सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि की इस, के लिए स्पष्ट दूरी की न्यूनतम दूरी क्या है, यानी आप बता सकते हैं कि सामान्य नेत्र के लिए कितनी जो है न्यूनतम दूरी हो सकती है। और हाँ, आप समझ सकते हैं बहुत ही सिंपल है, हिंट में मैंने चारों ऑप्शन दे दिया, तो आप जल्द से जल्द कमेंट करिए, कमेंट करिए, मैं देख चाहता हूँ आप पढ़ रहे हैं कि बस मौज कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अगला हमारा सातवां नंबर क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पृथ्वी के चुंबकीय ध्रुवों पर नम, नमन कोण का मान है, यानी पृथ्वी के जो हमारा देखिए पृथ्वी हमारा चुंबकीय चुंबक भी है, यानी पृथ्वी के अंदर हमारे जो है चुंबकीय मैग्नेटिक पावर भी है, वह जो है चारों ओर फैला हुआ है, तो उसके अंदर जो है नमन कोण का कितना मान होगा, तो नमन कोण का उसका जो हमारा मान होगा वो नब्बे डिग्री होगा, ठीक है, ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक। उसके बाद अगला देखते हैं, यानी वह कौन सा चुंबकीय पदार्थ जो बाहरी चुंबकीय क्षेत्र का विरोध करता है। यहाँ पर ये जो है चुंबकीय क्षेत्र है, शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया क्योंकि ये लंबा हो जाता है, ठीक है। तो इसका जो है उत्तर हमारा क्या होगा, इसका जो हमारा उत्तर होगा प्रतिचुंबकीय पदार्थ, यानी प्रतिचुंबकीय पदार्थ, यानी इसका हमारा जो है होगा पहला आंसर हो जाएगा। ना कि यहाँ पर देखिए अनुचुंबकीय पदार्थ भी दिया, सभी पदार्थ देखिए लौह चुंबकीय, नहीं नहीं देखिए आप कह रहा है ना कि चुंबकीय पदार्थ जो बाहरी, तो बाहरी क्या करता है, चुम प्रतिचुंबकीय पदार्थ जो है वो क्या करता है, विरोध करता है, ठीक है। उसके बाद अगला हमारा कहता है लेंज का नियम किसके संरक्षक संरक्षण नियम से उत्पन्न होता है। लेंज का नियम, देखिए लेंज का नियम भी बहुत ही साधारण है, बहुत ही सरल है और यह जो है परिभाषित है, यानी इसमें जो है परिभाषा है। तो जो है लेंज का नियम जो है हमारा ऊर्जा, यानी जो नियम है यह किस संरक्षण नियम से उत्पन्न होता है, तो यह जो है ऊर्जा से जो है नियम से उत्पन्न होता है, ठीक है। अगला हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन है, वो हमारा इससे पूछ रहा है कि लेंज के वैद्युत चुंबकीय फ्लक्स प्रेरण के नियमानुसार इनमें से क्या सत्य है। यानी इसमें पूछ रहा है कि लेंज के वैद्युत चुंबकीय फ्लक्स प्रेरण के नियमानुसार इनमें से क्या सत्य है। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट विकल्प है आवेश के संरक्षण, दूसरा हमारा चुंबकीय फ्लक्स एवं संरक्षण, तीसरा हमारा है ऊर्जा का संरक्षण और चौथा हमारा जो है संवेग का संरक्षण। तो यहाँ पर जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऊर्जा का संरक्षण, यानी this is the right answer, यानी ये जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद अगला हम देखते हैं, अगला हमारा कह रहा है कि विद्युत चुंबकीय तरंगों की जो है हमारी प्रकृति होती है, यानी जो हमारे विद्युत चुंबकीय तरंग होती हैं उनकी प्रकृति किस प्रकार से होती है। तो इसका आंसर जो है बहुत ही सिंपल है, सरल है। इसका आंसर आप जो है हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। देखिए कमेंट में बताना क्यों इंपॉर्टेंट होता है, मैं क्यों पूछता हूँ आपसे बार बार, इससे क्या होगा आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा कि हाँ मुझे मालूम है, तो आप ज़रूर से ज़रूर कमेंट, और नहीं भी मालूम है तो आप कमेंट करिए सर मुझे नहीं मालूम है, मैं इसका जो है तैयार करूँगा, और, और भी आप जो है चैप्टर का बहुविकल्पी लाइए उसके जो है मैं तैयार करूँगा और अगले में जो है मैं ज़रूर से ज़रूर आपके क्वेश्चन का कमेंट ज़रूर से ज़रूर करूँगा, ठीक है। उसके बाद अगला हमारा क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है, यानी इसमें जो है गामा किरणें, एक्स किरणें, अवरक्त किरणें, बीटा किरणें, इन किरणों के बारे में आपने पढ़ा होगा। इनमें पूछा कि कौन विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं, तो इसका हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा बीटा किरणें, यानी बीटा किरणें जो है हमारा विद्युत चुंबकीय तरंगे नहीं है। उसके बाद हमारा तेरहवां नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्पन्न होती हैं, यानी विद्युत चुंबकीय जो है तरंगे उत्पन्न होती हैं। यहाँ पहला स्थिर आवेश द्वारा, देखिए स्थिर आवेश द्वारा कोई भी चीज़ नहीं उत्पन्न हो सकता है, पहली बात तो आप समझ सकते हैं। और जब देखिए जब आप कोई काम ही नहीं करेंगे तो कोई काम किस प्रकार हल होगा। नियत वेग से गतिशील आवेश द्वारा, नियत यानी लगातार, ये भी हम आप नहीं लगता। हाँ त्वरित आवेश द्वारा जो है हमारा जो है विद्युत चुंबकीय तरंगे उत्पन्न होती हैं। और आवेशहीन कण द्वारा ये तो मुमकिन है ही भाई, कोई भी चीज़ हीन है तो किस प्रकार होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप जो है इन तेरह जो है बहुविकल्पी को तैयार कर लें, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही आपके लिए सहायक है। तो अगर वीडियो यहाँ तक अच्छा लगा हो तो ज़रूर से ज़रूर लाइक और कमेंट करें, और हाँ बेल वाला आइकन प्रेस कर दें, क्योंकि मैं ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन और बहुविकल्पी आपके लिए लाता रहूँगा जिसका आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और हाँ कमेंट जरूर करिएगा कि सर मुझे समझ में आ गया, आप अगला भी वीडियो हमारे लाएँ, ठीक है। और जाते जाते यही करना चाहूँगा, कुछ कर ऐसा दुनिया बनना चाहे तेरे जैसा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।